उदर दिल्ली में Confederation of All India Traders की ओर से दो दिवसी National Trade Summit 2024 का आयोजन किया गया इस Trade Summit में देश भजे 400 से ज़्यादा उद्योग पतियों ने हिस्सा लिया Summit के पहले दिन कई सेशन हुए जिन में Online और Offline Trade को लेकर मंतन किया गया साथी Business को और आसान बनाने, Technology के माध्यम से Trade करने को लेकर भी Summit में आए Businessmen ने अपने विचार साजा किया है Summit में पहुचे, CAIT के महमंतरी पुर्वीन खंडेलवाल ने बताए कि Summit में कई सेटर बुलाए गए हैं, जिसमें उद्योग जगत से जोड़े लोग अपने विचार साजा कर रहे हैं ऐसे Trade Summit बिजनेसमेंज के लिए बेहत जरूरी होता है देश में व्यापार करने का तोर तरीका बहुत तेजी के साथ बदल रहा है देश में लगबग 9 करोड वैपारी हैं जो लगबग 140 लाख करोड का साला ना वैपार करते हैं अभी तक वो पुराने तरीके से वैपार कर रहे थे, उसके बावजूद भी वैपारी होने देश में बहुत अच्छा काम किया है लेकिन अब वो वक्त आ गया है जब वैपारीों को भी अपने वैपार में और वैपार करने के तौर तरीके बदलने होंगे एक नए तरीके से काम करना होगा और उन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए कन्फिटरेशन आफ और इंडे ट्रेडर्स ने आज और कल यानी 28 और 29 सितंबर को देश के लगबाग साड़े 300 प्रमुक वैपारी नेताओं का ये सम्मिट आयो जित किया है इस सम्मिट में अलग-अलग सेशन्स में हमने अलग-अलग पैनल बनाए है जो जिसमें विशयशग होंगे और वो सारे विशयशग हर से संबंदित जो विशयशग है उस पर अपनी बात कहेंगे व्यापारियों को ये जानकारी देंगे कि क्यों ये सब कुछ जरूरी है और इन सब चीजों को अपना करके वो किस प्रकार से अपने व्यापार को बढ़ा सकते हैं किस प्रकार से स्वस्थ प्रतिस्परदा कर सकते हैं और किस पकार से देश की अर्थवस्ता को मजबूत कर सकते हैं। निश्चुत रूप से ओनलाइन व्यापार का एक हिस्सा है और कंजूमर्स के चॉइस के हिसाब से हमें ओनलाइन व्यापार यदि करना होगा तो व्यापारी जरूर करेंगे। उस पर भी एक सत्र में हमने उस पर व्यापक चर्चा रखी है।